और इस वक्त आपको सीजी तस्विरें दिखाते हैं कुरूश शित्री की यहाँ पर आर्य महा सम्मेलन गुरू कुल में आर्य महा सम्मेलन का आजन किया गया है और हर्याना के मुख्यमत्री नायप सिंग सैनी भी कारिक्रम में मौजूद है राजय पाल देवरत आचारे देव पल पल कंड कंड केवल राष्ट के लिए समर्पी थे और वो बार बार एक बात कहते हैं मैं राज करने के लिए नहीं आया यह शब्द है मैं राज करने के लिए नहीं हूँ मैं तो ये एक प्लेट फार मिला है इसमें इस भारत की खोई हुई संस्कृति को बचाना चाहता हूँ यूवा पीडी का दिर्मान करना चाहता हूँ इस देश की विरासत जो लुपत हो चुकी है गोमाता संस्कृतिक मुले और इसके साथ साथ इस देश की गरीबी से इस देश की जनता को निकालना चाहता हूँ परिणाम भाईयो पिछले दस साल में भारत का याकड़ा नहीं है विदेश की एजेंसी के याकड़े हैं पिछले दस साल में पच्चीस करोड गरीब गरीबी जेखा से बाहरा चुके यह इस समय है इसके साथ आप जिन सडकों से आज गुजरते हैं यह मत सोचों यह हरियाना में बढ़ी हैं कन्या कुमारी से काश्मीर तक अटक से कटक तक देश के किसी भाग में जाएए यह सडकें आज अमेरिका से भी बढ़िया सडके देश में बढ़ रही हैं आज एरपोर्ट जो सतर साल में बढ़े थे इस दस साल में दोगुने बन चुके हैं प्यारे भाईयों इंफ्रास्ट्रक्चर का शेतर हो उद्योगी क्रांती हो और प्रधान मंत्री जी ने काम जो बेरे को दिया जो प्राकरती खेती गोपालन उन्होंने कहा चैरी जी आज देश की जनता और भावी पीडी को बचाना है और उसका तरीका केवल एक है कि हम यदि एकदम बंद करते यूरिया डियेपी को तो इन लोगों की आदत बन चुकी है खड़े हो जाते सड़क पे लेकिन धीरे धीरे प्रधान मंत्री जी ने इस 15 अगस्त को लाल की ले की प्राचीर से प्राकरती खेती की बात कही और तुरंत बजट में पहली बार प्राकरती खेती का प्रावधान किया और अब एक क्रांती देश में होने बाली है उनको चिंता इस बात की है घर घर में कैंसर फैल रहा है हार्ट अटेक हो रहे हैं डाइबिटीज हो रही है किड्निया फैल हो रही है पैंक्रियाज फैल हो रही है छोटे छोटे बच्चे हार्ट अटेक से मर रहे हैं अब रिप समाधान केवल और केवल प्राकृती खेती है, देशी गाय आधारित प्राकृती क्रशी और ये प्रमानित हो चुकी है, मैं पिछले 9 साल से इसे वियान पे लगा हूँ, हिमाचल प्रदेश में इस समय पोणे 200,00 किसान प्राकृती खेती करते हैं।